Good evening everybody and welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. I am back again with another episode of Pathfinder series. और आज आ गया बेटा pathfinder series का एपिसोड नंबर 15, जिसमें मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं about this technique called as the Pomodoro technique. ठीक है, तो मैं आप लोगों की प्रॉब्लम भी डिस्कस करूंगा और फिर मैं उसका सोल्यूशन भी डिस्कस करूंगा, जिससे कि आप लोगों को बहुत अच्छा आइडिया लग पाए कि जो एक कांस्टेंट प्रॉब्लम आप लोगों के साथ चल रही है अभी, क्या प्रॉब्लम चल रही है कि सर हम फोकस नहीं कर पाते, सर हम लंबे आवर्स तक नहीं बैठ पाते, सर हम तैयारी नहीं कर पा रहे, हमारा आउटपुट नहीं निकल पा रहा। इस प्रॉब्लम का बेटा श्योर शॉट सोल्यूशन आपको मिलने वाला है इस वीडियो में, तो मेरे साथ एंड तक बने रहिएगा if you are also facing the same problem. तो चलिए let me start. Let me start first by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have trained more than 1 lakh students in the online and the offline classes, and I am currently working as a director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चे जानते हैं, लेकिन बच्चों मैं कहता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट बात बच्चों ये होती है कि ये जो हमारी unacademy टीम है, kreatryx टीम है, ये सच में बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं ये मेक श्योर करने के लिए कि आप तक best of the best initiatives पहुंचे, आपकी तैयारी एकदम नेक्स्ट लेवल जाए in terms of question series, in terms of concepts, in terms of crash courses, in terms of other PSU exam. But knowledge हम लोग एग्जाम तक क्यों रिस्ट्रिक्ट करें? तो आपको मोटिवेट करना, इंस्पायर करना, स्ट्रैटेजी देना, एप्लीकेशन सिखाना, हर चीज बेटा ये टीम आपके लिए बेस्ट ऑफ द best करती है। और यहाँ पे जो हमारा एफर्ट है ना बेटा, आपको यूट्यूब के साथ साथ unacademy ऐप के थ्रू भी मिलेगा, इसीलिए आपके फोन में unacademy ऐप इंस्टॉल होना जरूरी है और वहां पे आप हमारे सभी फ्री इनिशिएटिव्स को एंजॉय करो using the code Ankit E S E. ठीक है, चलो तो बेटा हमारी प्रॉब्लम क्या है। देखो हमारी प्रॉब्लम ये होती है जब हम अपना दिन शुरू करते हैं ना, तो हमें ये क्लियर नहीं होता आज का हमारा गोल क्या है, आज का हमारा फोकस क्या है, कुछ क्लियर नहीं होता। बस सुबह उठ गए, हमें ये पता है आज पढ़ाई करनी है, हमें ये पता है आज एग्जाम की तैयारी करनी है। क्या आज के टारगेट्स हैं? नहीं। क्या आज का शेड्यूल डिसाइडेड है? नहीं। क्या आज की प्रायोरिटीज सेट हैं? नहीं। अब इस चक्कर में क्या होता है, रैंडमली कॉल बजा या घर वालों ने कुछ काम के लिए बोला, गई भैंस पानी में, सारा शेड्यूल गया तेल लगाने, हम लोग उस काम में लग जाते हैं और उसके बाद रात को सोने से पहले रिग्रेट मोड में होते हैं कि यार आज का दिन बर्बाद हो गया।
अब इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, कोई फोकस तो है नहीं, अब मल्टीपल टास्क के बीच में ना स्विच करते रहते हैं। अरे यार वीडियो आई है, वीडियो देख लेता हूं, अरे यार ये किसी ने ना रील्स डाल दी, ये देख लेता हूं, अरे भाई motivational shorts, oh my god, ये तो देखना ही पड़ेगा, ठीक है। अरे दोस्त का मैसेज आ रहा है यार, एक बार बात कर लेता हूं, कुछ इंपॉर्टेंट होगा। अरे ग्रुप पे डाउट डिस्कशन चल रहा है, अरे बाप रे ग्रुप पे ये डिस्कशन चल रहा है, वैकेंसीज आएंगी या नहीं आएंगी, भाई ये तो बड़ा जरूरी डिस्कशन है। अरे सब लोग कह रहे हैं ट्वीट करना, यार ट्वीट कर देता हूं। ऐसा करते करते कहीं ना कहीं जिस चीज के लिए दिन शुरू हुआ था, जिस डायरेक्शन में जाना था ना, वहां से इतनी ब्रांचेस निकलती है ना बेटा, आप अपना रास्ता बदल ही लेते हो गारंटीड वे में। तो बेटा इजीली डेविएट हो जाते हो Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, calling, ठीक है, यूट्यूब वीडियोस। बेटा तो हमारा जो शेड्यूल है, हमारा जो फोकस है ना, वो रिटेन नहीं रहता एंड वी आर मल्टीटास्किंग. आप लोग किताब खोल के बैठते होगे सवाल लगाने, या मोबाइल में कोई वीडियो देखना स्टार्ट करते होगे जो कि नॉलेज बेस्ड है, और नीचे आ रहे होंगे ना चार सजेशन मस्त एकदम चकाचक वीडियोस के, और वो चारों खुलेंगी बेटा एक के बाद एक। और आजकल तो जमाना भाई रील्स और शॉर्ट्स का है, ये तो एक तो नहीं देखी जाती, एक साथ पचास पचास सौ सौ देखते होगे। अब इस चक्कर में क्या होता है, टाइम कैसे बह जाता है ना पानी की तरह, पता नहीं चलता। तो you run out of time. आप हमेशा एक चीज की कंप्लेन करोगे, सर मुझे टाइम नहीं मिल पाता। मैक्सिमम बच्चा इस चीज की कंप्लेन करेगा, सर शेड्यूल इतना हेक्टिक हो गया है, टाइम नहीं मिल पाता। बेटा मुझे ये बताइए, फिर जो बच्चे रैंक लाते हैं उनके भी दिन में चौबीस ही घंटे होते हैं, उनके पास आपसे ज्यादा टाइम कैसे? बेटा टाइम ज्यादा नहीं है, टाइम मैनेजमेंट उनका बेहतर है, फोकस उनका बेहतर है, डायरेक्शन उनकी बेहतर है, वो इन चीजों से डेविएट नहीं होते, ठीक है। कभी भी आप किसी भी टॉपर से बात करोगे, जो बच्चा पढ़ने में अच्छा है वो भी यही बताएगा, यार बड़े प्रेशर में हूं यार, टाइम नहीं मिल पा रहा, फिर भी वो रैंक लेके आएगा, क्योंकि जो भी उसको टाइम मिल रहा है वो उसको बेटर मैनेज कर रहा है। आप बेटा हो सकता है एक ड्रॉपर हो, आपके पास दिन के 24 घंटे अवेलेबल हो, लेकिन उन 24 घंटे को अगर सही यूज नहीं किया तो रैंक आना इंपॉसिबल है, ये समझ लीजिए, ठीक है। तो टाइम यूटिलाइजेशन बेटा एक ऐसी स्किल है ना जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज की जनरेशन में मैं ये मानूंगा बेटा, जब से टेक्नोलॉजी बढ़ गई है फोकस धीरे धीरे खत्म हो गया। पता है जब मैं आईआईटी की तैयारी करता था यार, उस टाइम पे ना स्मार्टफोन होते भी होंगे तो मेरे घर पे तो नहीं था, और मेरे ख्याल में होते भी नहीं थे। तो यार हमारे पास ना वो छोटे वाला काला नोकिया का फोन था, अब वो नोकिया थर्टी थ्री टेन था शायद से, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, उसमें रेडियो बजता था। तो मैं पढ़ाई करते हुए ना, यही मेरा बस एक एंटरटेनमेंट का सोर्स था कि मैं रेडियो पे गाने सुनता था। ना कोई यूट्यूब, ना कोई व्हाट्सएप, ना कोई इंस्टाग्राम, ना कोई टेलीग्राम। पता है तुम्हें, मैंने व्हाट्सएप तब तक भी नहीं डाल रखा था जब मैंने जॉब स्टार्ट की थी। मैंने अपनी कंपनी स्टार्ट करने के एक साल बाद व्हाट्सएप चलाना स्टार्ट किया है। उस लेवल का मेरे पास फोकस था क्योंकि मेरे पास डिस्ट्रैक्शंस नहीं थे।
आज की डेट में ना बेटा आप दुनिया से कनेक्ट होके इतने सारे डिस्ट्रैक्शन से घिर गए हो। क्रिकेट मैच चल रहा है उसका भी स्कोर जानना है, फलाना किसी ने कुछ कर दिया दुनिया में उसके बारे में भी जानना है, यहां तक कि इस देश की हालत तो ये है किसी और देश में अगर बम फटेगा ना प्रोटेस्ट यहां चल रही होंगी, इतना टाइम लोगों के पास है। बट बेटा ऐसा नहीं बनना। जो इंसान लाइफ में फोकस नहीं होता वो नहीं आगे बढ़ पाता। इस देश के अंदर बेटा एक छोटी से छोटी अपॉर्चुनिटी के लिए इतना कंपटीशन है, इस तरीके से तो आप कभी कुछ अचीव नहीं कर पाओगे। ठीक है, अब भाई क्या होता है, एग्जाम आ जाता है, है ना, एग्जाम आ जाता है, ऐसी टाइम वेस्ट करते करते अब सर क्रैश कोर्स करा दो सर, ना कुछ ना ऐसा करा दो ना सर, एक दिन में ना सर मस्त वाला रिवीजन करा दो एकदम, सर ये बता दो कितना मिनिमम याद रख लेने से ना रैंक आ जाएगी। ताबड़तोड़ फिर तैयारी होती है जब एग्जाम आ जाता है। अरे भैया रात रात भर बैठ के स्टडी विद मी सेशंस में बैठे होते हैं, किसी तरह से हम पढ़ लें भाई, किसी तरह से फोकस बन जाए, कुछ तो मैं कर लूंगा, कुछ तो कर लूंगा, भगवान इस बार पास करा दे, इस बार अगर कट ऑफ क्लियर हो गई अगली बार टॉप हंड्रेड रैंक मेरी है। ये थॉट प्रोसेस होता है। लास्ट में ताबड़तोड़ तरीके से काम करते हो। अब बेटा ताबड़तोड़ काम करोगे, जो काम छह महीने एक साल में होना था उसको एक महीने में करोगे तो क्वालिटी और प्रोडक्टिविटी तो गिरनी गिरनी है, बिल्कुल गिरेगी क्वालिटी। आपको क्या लगता है अगर आप एक महीने में सोचोगे बारह सौ घंटे का सिलेबस निपटाने का तो निपट जाएगा, बहुत अच्छे से निपट जाएगा। आप उन बच्चों से आगे निकल जाओगे जो जो एक एक साल से लगे हुए हैं, बिल्कुल भी नहीं। तब सिर्फ आप खाना पूर्ति कर रहे होगे, तब सिर्फ आप काम निपटा रहे होगे, उसे एग्जाम प्रिपरेशन का नाम देना सरासर नाइंसाफी है। तो बेटा ये जो साइकिल है ना, इसके अंदर आप फंसे हुए हो, इसीलिए कभी भी आपके पास समय नहीं रहता। तो आज जो मैं आपको चीज सिखाने वाला हूं ये आपके लिए ना टाइम मैनेजमेंट में बहुत काम आने वाली है, जिसको कि हम कहते हैं Pomodoro technique. और बेटा अगर ये जो मैंने पार्ट अब तक आपसे डिस्कस किया, इससे अगर आप रिलेट करते हो ना तो कमेंट में मुझे जरूर बताना कि हाँ सर हमारे साथ भी कुछ ऐसा होता है। पूरी ईमानदारी से यार, यहां कोई बेईमानी नहीं चाहिए। Pathfinder Series एक बहुत ईमानदार अटेम्प्ट है आप लोगों की जिंदगी को, आप लोगों की तैयारी को इंपैक्ट करने का। यहां बेईमानी नहीं, छुपाना नहीं है, खुल के बोलो, क्योंकि अगर बेटा आप अपनी कमी को एक्सेप्ट करोगे ना तो वहां से चेंज आना शुरू होगा। मैं आपको बताऊं बेटा, यहां पे एक बात बताता हूं, जिंदगी में ना दो तरीके के लोग होते हैं। एक वो होते हैं जो हारने के बाद ना हालातों को ब्लेम करते हैं, मेरे तो हालात अच्छे नहीं थे इसलिए मैं कुछ नहीं कर पाया। और दूसरे बेटा वो होते हैं ना जो हर हालात से लड़के अपने मुकाम को हासिल करते हैं, अपनी मंजिल को हासिल करते हैं। वो कभी दूसरों को ब्लेम नहीं करते, अपनी हार और अपनी जीत के जिम्मेदार वो खुद होते हैं। आपको उनमें से बनना है और अगर उस डायरेक्शन में जाना है, उस मुकाम को हासिल करना है, तो उसका पहला कदम बेटा होगा खुद से ईमानदारी रखे। खुद से ईमानदारी कैसे रखोगे कि आप एक्सेप्ट करो आपके साथ क्या फ्लॉज हैं, आप एक्सेप्ट करो आपकी हार के जिम्मेदार सिर्फ आप हो, आप एक्सेप्ट करो आपकी कामयाबी और नाकामयाबी आपके ऊपर डिपेंड करती है। जिस दिन ये एक्सेप्टेंस आ गया ना बेटा, उस दिन से इंप्रूवमेंट ही नजर आएगा, उस दिन से कभी पीछे नहीं हटोगे।
और जब तक दुनिया को ब्लेम करते रहोगे ना, मेरे साथ ये गलत हुआ वो गलत हुआ, तो मैं बता दूं बेटा, ये जिंदगी ना तो फेयर थी ना होने वाली है। इस तरह से ना बुढ़ापा आ जाएगा, लेकिन इसी इंतजार में रह जाओगे कि दुनिया और ये जिंदगी आपके साथ फेयर हो। फेयर कुछ नहीं होता। आपको कुछ हासिल करना है तो आपको छीनना आना चाहिए। कोई आपके हाथ में आके भीख की तरह नहीं डाल के जाएगा, ना तो नौकरी ना ही कोई सफलता। सफलता हासिल करनी पड़ती है, दी नहीं जाती। ये बात ध्यान रखें, आपको सफल आपके अलावा कोई नहीं बना सकता। तो बेटा Pomodoro technique क्या है? बेटा ये एक बहुत ही बढ़िया टाइम मैनेजमेंट टेक्निक है। सर ये टमाटर की फोटो क्यों लगा रखी है? बेटा ये टमाटर नहीं है, ये टाइमर है, Pomodoro टाइमर है। तो बहुत सारे लोग इस टाइमर का यूज करते हैं, but actually you don't need to buy such a timer. कर सकते हो अगर अच्छा लगता है अपनी टेबल पे फैंसी स्टफ रखना, बट इसके बिना भी काम हो सकता है। अब ये टेक्निक क्या कहती है? ये टेक्निक कहती है यार कहीं ना कहीं ना बहुत लॉन्ग टर्म प्लानिंग से बचो, आप ना शॉर्ट टर्म गोल्स चेज करो। उन शॉर्ट टर्म गोल्स को चेज करने से आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। क्या होता है ना यार, जब हम कुछ चीज हासिल कर लेते हैं तो हमें ना आगे बढ़ना आसान लगने लगता है, हमें आगे की लड़ाई जीतना और इजी लगने लगता है। जैसे देखो, मैं हमेशा से एक चीज मानता हूं यार, मैंने लाइफ में सबसे बड़ा एग्जाम जो क्रैक किया that was I I T JEE, और उसके बाद ना मेरा एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो गया कि यार अब मैं ना कुछ भी कर सकता हूं। और ये तो एक चलो बहुत बड़ा एग्जाम्पल हो गया, छोटे छोटे एग्जाम्पल लो। क्या होता है ना, मुझे कितना भी आलस आ रहा हो, मैं अपना शेड्यूल कैसे डिजाइन करता हूं कि मैं अर्ली मॉर्निंग ना सबसे पहली क्लास अपनी Unacademy प्लस की रखता हूं। अब मुझे क्या लगता है ना, जब मैंने प्लस की क्लास ले ली, अगर मैंने चार घंटे सुबह सुबह पढ़ा लिया तो बेटा मैंने दिन का इतना बड़ा काम अकम्प्लिश कर लिया, उसके बाद सारे काम छोटे छोटे लगने लगते हैं, कुछ बड़ा नहीं है। ऐसे ही बेटा अगर आप भी छोटे छोटे टास्क को अचीव करने लगोगे, अच्छा फील आएगा, कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और आप इजीली चेज भी कर पाओगे। तो मुझे लगता है मैक्सिमम बच्चों का इंटरेस्ट आ रहा होगा, सर बताओ ना क्या ये टेक्निक है, कैसे हम लोग ऐसा करें। तो बेटा ये टेक्निक क्या कहती है, पहले एक टास्क चूज करो आपको क्या करना है। जैसे आपकी तैयारी के अंदर क्या हो सकता है वो टास्क, मान लो आपने डिसाइड किया कि मेरे को ना आज डीपीपी के टेन क्वेश्चंस लगाने हैं, ठीक है। तो आपने क्या किया ना, 25 मिनट का अलार्म सेट कर लिया, ठीक है, 25 मिनट का अलार्म सेट कर लिया कि 25 मिनट में मुझे 10 क्वेश्चन करने हैं। इससे दो चीजों का फायदा होगा, एक तो स्पीड बनेगी, एक जब आप टाइमली कोई चीज करोगे तो आपका ये कंप्लेन नहीं आएगा कि सर मैं ना एक एक घंटे में चार चार पांच पांच ही क्वेश्चन बना पाता हूं। तो जब आप यहां पे बेटा क्वेश्चन या कोई टॉपिक या कोई लेक्चर देखने का टारगेट रखोगे तो आप उसको फास्टली कवर करोगे, because now you are having a timer. और आपको टाइमर के प्रेशर की आदत होगी। कितने ही बच्चे आके ऐसा कंप्लेन करते हैं, सर हम घर पे तो सवाल बना लेते हैं, क्योंकि घर पे क्या कर रहे होते हैं, बेड पे मस्ती से लेट के आ हा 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 मस्त एकदम पोजीशन में तकिया लगा के क्या मजेदार तरीके से वीडियो देखते हैं, कान में ईयरफोन लगा के।
कैसे सवाल बनाते हैं, ओ हो हो। और जब वहीं एग्जाम का आता है ना टाइमर, तो बेटा लग जाती है, क्योंकि हम कभी टाइमर देखते ही नहीं तैयारी करते हुए। तो उस चीज से बचना है हमें, उस चीज से बचना है। तो टाइमर के साथ चलोगे ना तो शुरू से टाइम मैनेजमेंट स्किल अच्छा रहेगा। अब बेटा यहां पे ना 25 मिनट तक आप काम करो। ये 25 मिनट के टाइमर को हम बोलते हैं वन पोमोडोरो। इसके बीच में ब्रेक नहीं। इस दौरान आपके पास कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा, इस दौरान आप कुछ नहीं सोचोगे, सिर्फ 25 मिनट फोकस्ड। अब जैसे ही बेटा ये 25 मिनट पूरे हुए, अलार्म बजेगा। अलार्म बजने के बाद 5 मिनट का आप ब्रेक लेंगे। इस 5 मिनट के ब्रेक में आप चाय पी सकते हो, कोई म्यूजिक सुन सकते हो, बिल्कुल भी रील्स या शॉर्ट्स में मत लग जाना, एक के बाद एक देखते जाओगे, 5 मिनट के 50 मिनट बन जाएंगे। और साथ साथ ये भी सोचना अगले 25 मिनट में क्या करना है, अगला टास्क क्या है। ये सब किया 5 मिनट के अंदर, मेंटली थॉट ही करना है, कुछ फिजिकल वर्क नहीं है। फिर अगले पोमोडोरो के लिए चल दिए, यानी वापस यहां से कहां आ गए, स्टेप 2 पे। तो 2 then 3 then 4, ऐसा 4 बार करेंगे। 4 बार करने का मतलब 2 घंटे में से आप 1 घंटा 40 मिनट पढ़ चुके हो। And that is really really good efficiency, क्योंकि बेटा 2 घंटे में से 1 आवर 40 मिनट की सीरियस स्टडीज बहुत बेहतरीन है। और इसको एग्जाम आने तक आप क्या कर सकते हो ना, ग्रेजुअली ग्रो करा सकते हो। Pomodoro technique हमसे ये कहती है 25-25 मिनट ही करो, लेकिन हम ये भी जानते हैं कि हमें एग्जाम में ना 3 घंटे कंटिन्यूस बैठना है, तो आप ग्रेजुअली चाहो तो ग्रो करा सकते हो। जैसे 25 प्लस 5 की जगह फिर 50 प्लस 10 कर देना, ऐसे करके आपका कॉन्सेंट्रेशन स्पैन आप बढ़ा सकते हो। 30 प्लस 5 कर देना, 35 प्लस 5 कर देना, बिल्कुल ऐसा कर सकते हो। तो ग्रेजुअली और कॉन्सेंट्रेशन स्पैन विल इंक्रीज. और ऐसे 4 पोमोडोरोज के बाद आप ब्रेक ले सकते हो। 4 बार करने के बाद थोड़ा सा लंबा ब्रेक लेना, आधे घंटे वगैरह का, 1 घंटे का नाश्ता कर लेना, खाना खा लेना, थोड़ा रेस्ट कर लेना। लेकिन बेटा एडिक्टिव चीज़ों से बचना, क्योंकि जितना एडिक्टिव चीज़ों में उतरोगे उतना ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाएगा और मालूम भी नहीं चलेगा। तो ये टेक्निक आप लोग अपना के देखो बेटा। मैं ये मानता हूं इस लेवल पे आकर के 25 मिनट आपके लिए बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन 25 मिनट का टारगेट सेट करो, पूरे दिन का सोचो ही मत आज क्या करना है, ठीक है। जब लेकिन ये काम काय में करोगे, सेल्फ स्टडी में, ठीक है, लेक्चर्स देखने में नहीं। ये काम सिर्फ आपको सेल्फ स्टडी के लिए करना है। जब आप क्वेश्चंस लगा रहे हो तो यहां से आपकी स्पीड एक्यूरेसी भी बिल्टअप होगी and at the same time आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी बेटा। तो भले ही आप जॉब कर रहे हो, भले ही आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो, यार जितना टाइम आपके पास है उसको तो आप इंक्रीज नहीं कर सकते किसी भी हालत में। Time can not be increased. तो हमें क्या करना है, जो अवेलेबल रिसोर्स, अवेलेबल टाइम है हमारे पास, उसका ना हमें बेस्ट यूजेज करना है।
That is optimizing the time available. जैसे अभी पता है मैं क्या करता हूँ, मैं डेली ना सुबह सात बजे से रात के साढ़े आठ तक काम करता हूँ और इसके अंदर I try and do maximum stuff कि भाई मेरे को पीपीटी भी बनानी है, मुझे लेक्चर भी लेना है, मुझे आप लोगों के लिए शॉर्ट वीडियो भी रिकॉर्ड करना है, सब कुछ करना है, लेकिन साढ़े आठ तक। तो मेरे पास लिमिटेड टाइम फ्रेम है और इस लिमिटेड टाइम फ्रेम में मैक्सिमम आउटपुट निकालता हूँ, क्योंकि बेटा जब हम टाइम बाउंड नहीं होता ना तो हम बहुत इनएफिशिएंटली काम करते हैं। कंप्यूटर स्क्रीन के आगे बैठे हैं, बस ऐसे ही टाइम पास कर रहे हैं, मोबाइल में सोशल मीडिया चला रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं, वो बहुत इनएफिशिएंट तरीका है। लेकिन जहां आपने टाइम को कंस्ट्रेंट कर दिया आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी और वही आपको एग्जाम में काम आने वाली है। तो बेटा एक हफ्ता दस दिन इसको ट्राई करो and then come back to this comment section और मुझे बताना रिजल्ट्स कैसे रहे। और आज मुझे आप कमेंट के अंदर ये लिख के बताओगे क्या आपको भी सेम प्रॉब्लम होती है और क्या आप मेरे साथ ये टेक्निक ट्राई करने वाले हो। बेटा मैं आपके साथ बना रहूंगा हर कदम पे, लेकिन जो एडवाइजेज मैं आपको दे रहा हूँ, जो प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन दे रहा हूँ, उन्हें ईमानदारी से आप ही को अपनाना है बेटा। ना तो मैं आपको आके चेक कर सकता आप कर रहे हो या नहीं, ना मैं करना चाहता। You guys are adults, you should take ownership of your career. आपको हैंड होल्डिंग नहीं दी जाएगी, बट हाँ आपकी समस्याओं का सोल्यूशन बताया जाएगा, उसको इंप्लीमेंट करना ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। और बेटा जो लोग गेट की तैयारी कर रहे हैं वो Unacademy का स्कॉलरशिप टेस्ट दे सकते हैं, कॉम्बैट, जो कि 15 अगस्त को होने वाला है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन रहेगा, वहां पे आप अंकित ईएसई कोड से एनरोल कर लो। यहाँ पे मचा के आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, आपको आपका लेवल भी समझ आएगा और फिर Unacademy से आप स्कॉलरशिप भी जीत सकते हो। अदर देन दैट बेटा मेरे साथ आप मशीन्स तैयार कर सकते हो। Unacademy पे मैं मशीन ले रहा हूँ daily seven A M to nine A M. मेरी Unacademy पे हर क्लास बेटा अर्ली मॉर्निंग रहती है, ten A M to twelve noon. इसके अलावा टू पी एम पे बेटा मैं टू पी एम पे मैं आपको स्पेशल क्लास में मशीन्स का प्रैक्टिस करा रहा हूँ और फाइव पी एम डेली आपके डाउट्स बता रहा हूँ। तो अगर चाहते हो कि मेरे साथ मेहनत करनी है तो Unacademy plus is the best platform, क्योंकि यहाँ मैं सबसे ज़्यादा हार्डवर्क करता हूँ और आप भी कर सकते हो मेरे साथ। और अभी अभी बेटा ई एम टी स्टार्ट किया विशाल सर ने, डेली रात साढ़े आठ बजे मचा रहे हैं बच्चे विशाल सर के साथ ई एम टी में, आप भी मचा सकते हो। बस आपको क्या करना है, जल्दी से जल्दी Unacademy ज्वाइन कर लेना है और ज्वाइन करते वक्त आपको कोड क्या लगाना है, अंकित ई एस ई, जिससे मिलेगा इमीडिएट टेन परसेंट डिस्काउंट और आप आ जाओगे मेरी पर्सनल गाइडेंस में। इसके अलावा बेटा Unacademy अगर आप ज्वाइन करते हो ना तो I would recommend two year iconic लेना, क्योंकि यहाँ पे ना एक पर्सनल कोच भी मिल जाएगा। तो ये स्पेशली उन बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है जो कि थोड़े से पढ़ाई में कहीं ना कहीं मोटिवेशन लैक करते हैं, क्योंकि ये पर्सनल कोच ये मेक श्योर करेगा कि आप अपने रास्ते से ना भटको, रेगुलरली आपको फॉलो अप लेगा कि भाई क्या कर रहे हो, कितना पढ़ लिया, क्या पढ़ लिया, तो आपको बहुत अच्छी गाइडेंस में और रेगुलर मॉनिटरिंग में रखा जाएगा। और साथ ही साथ आपके डाउट्स इमीडिएटली सॉल्व किए जाएंगे, हर तरह से आपको प्रायोरिटाइज किया जाएगा। तो you will feel very very special और आपकी हर चीज़ इमीडिएट की जाएगी। लेकिन अगर फिर भी अफोर्ड नहीं कर पाओ बेटा तो प्लस पे आ जाओ, टू ईयर का ही लेना। टू ईयर इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बेटा आजकल मल्टीपल फॉर्म निकलते हैं, सारे एग्जाम छः महीने एक साल में क्रैक करने मुश्किल हैं, इसीलिए टू ईयर्स के लिए जाओ।
और आप ये मत सोचो सर महंगे हैं, बेटा ये सब आपकी एजुकेशन में इन्वेस्टमेंट है। पढ़ाई के खर्चे को कभी खर्चा मत समझना, इन्वेस्टमेंट समझना, क्योंकि इससे टेन एक्स हंड्रेड एक्स तो बेटा आप कमा डालोगे कुछ ही समय के अंदर। बस अभी के लिए इसको इन्वेस्टमेंट मान के लगा दो और इसका रिटर्न देखो, फिर इसका कई गुना होकर रिटर्न मिलता है। बट जो भी आप प्लान चूज करो बेटा, कोड लगा देना Ankit E S C, immediate ten percent discount मिलेगा और मुझसे कनेक्ट हो जाओगे। दूसरी बात मैं आपको ये कहूँगा, अगर अमाउंट ज़्यादा लग रहा है तो ई एम आई में पे कर सकते हो या फिर Unacademy से एजुकेशन लोन की सुविधा ले सकते हो। और मेरा ये टेलीग्राम चैनल है बच्चों, यहाँ पे आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिलेगा डेली क्विज, डेली नोटिफिकेशंस, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारे पीडीएफ्स भी आपको मिलेंगे जिनको आप रीड कर सकते हो, जो कि आपकी तैयारी को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। So thank you everybody. Video अच्छा लगा हो तो यार लाइक और शेयर जरूर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ना वो घंटी दबा दो ताकि नोटिफिकेशन आता रहे। फिर इसी तरीके से मिलेंगे हम लोग अगले सेशन के अंदर, अगले एपिसोड के अंदर, और कोई आपकी मेन प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक बेटा अपनी तैयारी में पूरी जान लगा दो, आग लगा दो। Let's crack it.